तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो आज हम खेलने जा रहे हैं gta 5, बट आज पीसी में नहीं, हम मोबाइल में gta 5 खेलेंगे। वैसे सौ जी बी का gta 5 mobile के अंदर खेलना पॉसिबल नहीं है, लेकिन मेरे पास एक ट्रिक है जिससे हम सौ जी बी का gta 5 अपने सस्ते से सस्ते मोबाइल के अंदर खेल सकते हैं। चाहे वो टू जी बी रैम का हो, वन जी बी रैम का हो, कोई सा भी मोबाइल हो, हम उसके अंदर सौ जी बी का gta 5 खेल सकते हैं। और वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, वरना फिर मुझे मत कहना है कि ये ट्रिक वर्क नहीं कर रही। किसी भी स्टेप को मिस मत करिएगा, वरना आपका ये गेम नहीं चलेगा। ये ट्रिक 100% वर्किंग है और मैं आप लोगों को लाइव gta 5 अपने मोबाइल के अंदर चला के भी दिखाऊंगा। gta 5 को मोबाइल में चलाने के दो तरीके हैं, या तो gta 5 का एपीके download किया जाए या तो भाई क्लाउड गेमिंग की जाए। अगर पहले तरीके की बात करें तो ये भाई बिल्कुल इलीगल है और ये बिल्कुल गलत तरीका और फॉल्स तरीका, ये किसी भी तरीके से काम नहीं करता। ना ही इसमें हमें असली gta 5 मिलता है एपीके के अंदर, और ना ही कोई ऐसा ऐप है जो कि मोबाइल के अंदर जो है वो gta 5 को चला सके, ना ही gta 5 mobile के लिए बनाए। जो दूसरा तरीका है हमारे पास क्लाउड गेमिंग का है, वो सबसे बेस्ट तरीका है और उसके अंदर बिल्कुल रियलिस्टिक ऐसा लगता है कि आप लोग पीसी के अंदर gta 5 खेल रहे हैं और आपका मोबाइल कितना ही स्लो हो, कितना ही हल्का हो, उसके अंदर आपका gta 5 बिल्कुल स्मूथ चलेगा। लेकिन यहाँ पर यह मसला आता है कि क्लाउड गेमिंग जो है वो पेड होती है। काफ़ी यूट्यूबर्स जो हैं वो chikii ऐप और जियो गेमिंग क्लाउड्स वगैरह के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि सारी की सारी पेड हैं और वो सारी इंडियन ऐप्स हैं और पाकिस्तान के अंदर install नहीं होती। लेकिन जो ऐप मैं आज आपको बताऊंगा वो आप किसी भी कंट्री में रहकर उसे download कर सकते हैं और उसके अंदर gta 5 को प्ले कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। तो अब हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं अब आपको बताऊंगा कि मोबाइल के अंदर gta 5 किस तरीके से install करें। यह है मेरे मोबाइल की स्क्रीन, शायद आप लोगों को ब्लर या फोकस नज़र आ रही होगी। सबसे पहले हमें वो एप्लीकेशन install करनी है जिसके ज़रिए हम gta 5 को खेल सकते हैं। तो प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पर लिखना है मॉक्यूल, मॉग्यूल है ऐसा ही कोई इसका नाम है, एम ओ जी यू एल आपने लिखना है, मॉग्यूल क्लाउड गेमिंग। उसके बाद जो येलो कलर का जिसका आइकन है वो एप्लीकेशन आएगी। आपने क्या करना है, सिंपली इसको install कर लेना है। ये मेरे ख्याल से कितने एम बी का है, ये कुछ चालीस पचास एम बी का होगा, चालीस एम बी का ये एप्लीकेशन है। आपने ये install करनी है, ये कुछ ही देर के अंदर install हो जाएगी। जितनी आपकी इंटरनेट की स्पीड होगी उस हिसाब से install हो जाएगी। जैसे ही install होती है उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस एप्लीकेशन के ज़रिए हम gta 5 बिल्कुल ही आसानी से खेल सकते हो। चाहे आपका वन जी बी रैम का मोबाइल हो, चाहे टू जी बी रैम का मोबाइल हो या उससे भी हल्का मोबाइल हो, सिर्फ आपकी इंटरनेट सही होना चाहिए, आपका गेम बेहतरीन चलेगा, स्मूथ चलेगा। तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो install हो चुकी है। तो अब हमें अपनी एप्लीकेशन को ओपन करना है और अब हमारी एप्लीकेशन जो है वो ओपन हो रही है। देखते हैं कि भाई इसका किस तरीके का इंटरफेस है। सबसे पहले ये हमसे हमारी आईडी मांग रहा है, किसी भी साइन इन करना है, साइन अप करना है, बल्कि साइन इन तो आपका हुआ हुआ नहीं होगा।
साइन अप करें गूगल से। आप अपना कोई सा भी गूगल अकाउंट लगाएं, जैसे आप अपना गूगल अकाउंट लगाएंगे यहाँ पर जो है वो साइन अप हो जाएगा। तो जैसे ही आप साइन इन करते हो आपके सामने एप्लीकेशन का इंटरफेस जो है वो आ गया है। ये एप्लीकेशन में आपने सबसे पहले gta 5 को सर्च करना है। सबसे पहले आपने सर्च आइकन में जाना है और GTA लिखना है। यहाँ पर पहले से भी आ रहा है क्योंकि ये बोल रहा है कि एवरीवन इज़ प्लेइंग, सब gta 5 खेल रहे हैं इस एप्लीकेशन के ऊपर। काफ़ी लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में पता है और काफ़ी लोगों को नहीं पता। जिन लोगों को नहीं पता वो आज देख लें। तो आपने जैसे ही gta 5 लिखा इसने हमें दे दिया। अब ये ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, इसके रिव्यूज़ वगैरह हैं जो भी हैं। इसने हमें जो है वो साइट के अंदर ये हमें प्राइस भी बता रहा है साइड में कि जो है वो साइड जैम्स पर हावर हमें दे रहा है। मतलब जो इसका कॉइन है साइड जैम्स का, मतलब 60 जैम्स हमारे पास होंगे तो हम एक घंटा gta 5 खेल सकते हैं। लेकिन आप लोग कहेंगे कि मैंने तो भाई फ्री के अंदर बताया था कि gta 5 हम फ्री के अंदर खेलेंगे, कोई भी पैसे नहीं देंगे। तो भाई बिल्कुल ऐसा ही है। अब वक्त आते हैं उस ट्रिक को लगाने के जिसके ज़रिए हम फ्री के अंदर gta 5 खेल सकते हैं, बिल्कुल फ्री के अंदर। तो आपने जो है वो प्ले पर क्लिक करना है और साइड में बूस्ट का ऑप्शन है। आप जैसे ही बूस्ट पर क्लिक करेंगे ये हमें कोई 5 से 10 सेकंड के एड्स दिखाएगा और ये देखें ये हमें एड्स दिखा रहा है। तो इस एड्स को भाई 5 से 10 सेकंड जो है वो बर्दाश्त करें। ये 5 से 10 सेकंड 15 सेकंड में ये आपको जो है वो क्रॉस का निशान दे देगा। लेट्स सी, पहले हम ऐड देखते हैं, क्रॉस का निशान देखते हैं कितनी देर में आता है। देखें आप हमारे सामने क्रॉस का निशान जो है वो आ चुका है। सिंपली आपने क्रॉस के निशान पर क्लिक करना है, क्रॉस का जो साइन होता है। जैसे ही आप क्रॉस के निशान पर क्लिक करेंगे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा प्ले नाउ का। आपने सिंपली प्ले नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका सामने gta 5 ओपन हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी स्क्रीन पर आपका gta 5 जो वो ओपन हो चुका है और ये चलने लग गया है। अभी सिंपली हमें वर्क बता रहा है कि किस तरीके से करना है और ये बिल्कुल 100% वर्किंग है। इसके अंदर कोई किसी भी किस्म का झूठ नहीं है कि हम किसी भी किस्म का फ्रॉड नहीं है। बिल्कुल जेन्युइनली आप अपने सस्ते से सस्ते टू जी बी रैम वाले मोबाइल के अंदर भी आप gta 5 खेल सकते हैं। और आप इसकी लोडिंग देख रहे हैं, अगर आपने कभी पीसी के अंदर देखा हो gta 5 को खेलते हुए तो इस तरीके की उसकी स्क्रीन आती है। अब आप ये देखें ये स्क्रीन आ रही है gta 5 की, बिल्कुल रियल वाला gta 5 है। अभी हमें कह रहा है कि हमें ऑनलाइन खेलना है, स्टोरी मोड खेलना है, तो हम सीधा सीधा भाई स्टोरी मोड खेलेंगे जो इसके मिशन वगैरह होते हैं। हम लोग सिंपल वे के अंदर जाएंगे कि सबको समझ में आ जाए। हमने सिंपली जो है वो स्टोरी मोड के ऊपर क्लिक करना है। अब स्टोरी मोड के ऊपर इस तरीके से क्लिक होगा कि आपने जो है और एरो की से स्टोरी मोड्स को सिलेक्ट करना है। स्टोरी मोड को सिलेक्ट करके हमें एक ही की प्रेस करनी है और जैसे ही एक ही की प्रेस करते हैं तो भाई ये जो है वो लोडिंग स्क्रीन gta 5 की स्टार्ट हो चुकी है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर ये लोड होगा और हमारे पास हमारा gta 5 चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखते हैं कि भाई थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा क्योंकि भाई लोडिंग पीसी के अंदर भी होती है, क्योंकि इतना बड़ा गेम है, इतनी ज़्यादा चीज़ें होती हैं इसके अंदर, घर हैं, गाड़ियाँ हैं, तो ये सबको लोड कर रहा होता है, जिस वजह से इसका लोडिंग टाइम जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। तो अब इसको लोड होने का हम इंतज़ार करते हैं। जैसे ही लोड होता है मैं आपको बताता हूँ कि इसमें किस तरीके से जो है वो gta 5 खेल सकते हैं, कौन-कौन से बटन किस चीज़ के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। लेकिन ये आप जो है वो आपको ऊपर भी बिगनर के लिए ट्यूटोरियल्स होता है, ऊपर भी कि इस बटन से होगा। और आप ये देखें कि आपने कभी किसी को देखा हो gta 5 का फर्स्ट मिशन जो कि बिल्कुल फर्स्ट मिशन होता है वो यहाँ पर जो है वो स्टार्ट हो चुका है भाई। तो अभी जो है वो हम यहाँ पर आ चुके हैं। अब बैंकर ये भाई यहाँ पर खड़ा हुआ है, तो अब जो है वो मैं खेलना स्टार्ट कर देता हूँ। और मैं तो भाई पीसी के अंदर खेलता हूँ, आप लोगों को पता है मैं gta 5 के गेम प्लेस बनाता हूँ, आप लोग पता नहीं देखते हो नहीं देखते हो। पीसी के अंदर इस गेम की अलग सेटिंग होती है और इसके अंदर भाई अलग है, तो हमें जो है वो खुद बटन चेक करने कौन सा जो बटन है वो किसके लिए वर्क करता है। दो तरीके के इन्होंने वो मूविंग टूल्स देती हैं जिससे हम अपने प्लेयर्स को मूव कर सकते हैं और अपने कैमरे को भी मूव कर सकते हैं। उस साइड में जो ये एक स्क्वायरी शेप जो मूव करने का है, ये हमारे फ़ोन वगैरह उठाने का है, जो हमारे पास साइड्स में कीबोर्ड में एरो कीज़ होती हैं, ये उस लिए काम आता है। अब हमारा मिशन ये है कि ये जो बंदे हैं सारे, अब हमें जो है वो इन्हें अंदर भेजना है निशाना लगाकर। तो हम जो है वो इनके ऊपर एम करते हैं ताकि भाई ये बंदे जो है वो अंदर चले जाएँ। अब इसके अंदर आगे जो है वो एक गेट को ब्लास्ट करना है। जैसे जैसे आप लोग मिशन आगे करते जाएंगे आप लोगों का जो है वो gta 5 और आगे चलता जाएगा। तो ये सबसे आसान और सिंपलेस्ट वे था gta 5 को खेलने का, वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर और किसी भी तरीके की हार्मफुल ऐप के या किसी भी वेबसाइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली प्ले स्टोर से मैयूल का क्लाउड गेम install करना है और उसका फ्री वाला ऐड देखकर 15-20 सेकंड 30 सेकंड का ऐड देखकर आप जो है वो gta 5 आराम से खेल सकते हैं, बिल्कुल स्मूथ गेम प्ले। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। और इस वीडियो के अंदर आपको किसी भी किस्म का मसला आता है तो कमेंट सेक्शन में बता दें, मैं आप लोगों के कमेंट्स का ज़रूर रिप्लाई दूंगा। जो भी मसला आता है, कोई इशू फेस होता है कि आपका कोई मसला सही नहीं हो रहा हो, कुछ आपका लोडिंग नहीं हो रही, किसी भी किस्म का मसला आता है, आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि मुझे इस तरीके से मसला आ रहा है gta 5 के अंदर खेलने में, तो मैं उस मसले को इंशाल्लाह बिल्कुल रिजॉल्व करूँगा अगर मुझसे हुआ तो। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल then अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।